नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी देने वाला हूँ Mahtari Vandan Yojana का online status आप लोग किस प्रकार से चेक कर सकते हो, आवेदन स्टेटस किस प्रकार से चेक कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं, लोग हैं जिन्होंने कमेंट करके इसके बारे में पूछा है कि हमने ऑनलाइन आवेदन तो कर दिया है लेकिन स्टेटस कैसे चेक करें, जो हमारा आवेदन फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में डिटेल से जानकारी देने वाला हूँ। अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी योजना संबंधित जानकारी आप लोगों को मिल सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को अपना गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर टाइप करना है Mahtari Vandan Yojana फॉर्म कैसे डॉट कॉम। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को टाइप कर देना है Mahtari Vandan Yojana फॉर्म कैसे डॉट कॉम। टाइप कर लेने के बाद आप लोगों को इंटर कर देना है और दोस्तों आप लोगों के सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आप लोगों को थोड़ा सा नीचे आ जाना है। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो फॉर्म कैसे डॉट कॉम Mahtari Vandana Yojana का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरें। यहाँ से दोस्तों आप लोग online status check कर सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है और दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो वेबसाइट है वो ओपन हो चुका है। दोस्तों आप लोगों को थोड़ा सा नीचे आ जाना है। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो Mahtari Vandan dot C G state dot G O V dot in. यहाँ पर आकर आप लोगों को क्लिक कर देना है और फाइनली दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो जो सरकार के द्वारा ऑफिशियल वेबसाइट लॉन्च किया गया है वो ओपन हो चुका है। आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है, तीन लाइन आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, इसे क्लिक करोगे तो आप लोगों के सामने कई सारे ऑप्शन ओपन हो जाएगा। आप लोग online status कैसे चेक कर सकते हो, तो उसके लिए आप लोगों को आवेदन की स्थिति पर आकर क्लिक कर देना है और आप लोग के सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो Mahtari Vandan Yojana लाभार्थी आवेदन एवं भुगतान की स्थिति। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है। दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो लाभार्थी अपने आवेदन की स्थिति की जांच हेतु पंजीकृत मोबाइल नंबर दर्ज कर प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों से ये कहा गया है, जब आप लोगों ने ऑनलाइन या ऑफलाइन मोबाइल नंबर जो दिया है उस मोबाइल नंबर को आप लोगों को यहाँ पर लिखना होगा, तभी दोस्तों आप लोग अपना online status check कर सकते हो। तो आप लोगों को अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। मोबाइल नंबर लिख लेने के बाद आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो कैप्चा, ये वाला नंबर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर टाइप कर देना है, लिख देना है। कैप्चा लिख लेने के बाद इसी के नीचे आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो सबमिट करें। यहाँ पर आप लोगों को सबमिट पर क्लिक कर देना है और दोस्तों आप लोग यहाँ से Mahtari Vandan Yojana लाभार्थी आवेदन एवं भुगतान की स्थिति की जानकारी प्राप्त कर सकते हो। यहाँ पर हितग्राही की जानकारी डिटेल से दिया गया है, आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो। जो भी आवेदिका है उसकी जानकारी यहाँ पर दिया गया है। सबसे पहले आप लोग यहाँ पर पंजीयन क्रमांक पढ़ सकते हो। जिस भी आवेदिका ने ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन आवेदन किया है उसका पंजीयन क्रमांक आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद इसी के नीचे जो आवेदिका है उसका नाम लिखा हुआ है। उसके बाद इसी के नीचे आप लोग यहाँ पर पति का नाम पढ़ सकते हो।
और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो आवेदन दर्ज लेवल, जो आवेदिका है आंगनवाड़ी के द्वारा उन्होंने फॉर्म भरा है, इस वजह से यहाँ पर आंगनवाड़ी दिखा रहा होगा। उसके बाद आंगनवाड़ी द्वारा जांच की स्थिति आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो, स्वीकृत कर लिया गया है। सुपरवाइजर द्वारा जांच की स्थिति लंबित है। कहने का मतलब यह है दोस्तों, जिस भी आवेदिका ने Mahtari Vandana Yojana के लिए आवेदन किया है उसे आंगनवाड़ी द्वारा स्वीकृत कर लिया गया है। दोस्तों आप लोग भी इस प्रकार से अपना online status check कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अपना ऑनलाइन फॉर्म भरा है Mahtari Vandana Yojana के लिए, आप लोगों का जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हुआ है या फिर एक्सेप्ट हुआ है, आप लोग यहाँ से डिटेल से जानकारी प्राप्त कर सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग हितग्राही की जानकारी की अगर आप लोग प्रिंट आउट लेना चाहते हो तो आप लोग यहाँ से प्रिंट आउट भी ले सकते हो। और इसी के साथ दोस्तों आप लोग ये भी जानकारी प्राप्त कर सकते हो जो आप लोगों ने ऑनलाइन फॉर्म भरा है वो सबमिट हुआ है या नहीं हुआ है, एक्सेप्ट कर लिया गया है, तो आप लोगों को यहाँ पर पंजीयन क्रमांक दिखने लगेगा। इस प्रकार से दोस्तों आप लोग चेक कर सकते हो यहाँ से कि आप लोगों ने जो फॉर्म भरा है वो सही भरा है या फिर गलत भरा है, आप लोगों का जो फॉर्म है वो एक्सेप्ट हुआ है या फिर रिजेक्ट हुआ है। अभी दोस्तों आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हो जो आंगनवाड़ी केंद्र द्वारा जांच की स्थिति यहाँ पर स्वीकृत किया गया है और सुपरवाइजर द्वारा जांच की स्थिति अभी लंबित है। सुपरवाइजर द्वारा भी दोस्तों जो Mahtari Vandana Yojana का जो फॉर्म है उसे चेक किया जाएगा, जांचा जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर भी जो लंबित के जगह पे आप लोग यहाँ पर देख सकते हो लंबित लिखा हुआ है, यहाँ पर स्वीकृत दिखने लगेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग यहाँ पर अपना online status check कर सकते हो। और भी अगर आप लोगों के पास में कोई भी सवाल है Mahtari Vandana Yojana से संबंधित तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आप लोगों के सभी सवालों का जवाब दे दूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।